आज हम आए हैं संद गाव में फबड़ाना फबड़ाना में आप समझी गए होगे किस के लिए आए हैं आप यही अंताजा लगा सकते हो फबड़ाना गाव क्यों मसूर है एक और बात आपको बता देता हूं हम सापों से डुरते हैं और उनका नाम सुनते ही ऐसा ऐसे बहान जिससे साब्ड होते हैं। आई आज हम आपको सतीश परपड़ाना से हाज रूप-Ś रूप-Šीजर करवाते हैं। उन्होंने ये काम कई किया और उनकों सनक्मेन वकरियाना क्यों कहा जा रहा है। आई ये सतीश जीण से बात करते है। नमस्कार जी। नवस्कार्टी तो सर हमारे दर्सकों की सबसे कब से ये उमीद थी कि मतलब आपका नाम जो कि हरियाना में सभी जगह पहला हुआ है आपको देखने की उमीद थी सभी दर्सकों को उसी उमीद के हमें आपके पास आए जी नाम तो इस वज़े से हैं कि हम लोग सर्विस दे रह बता है तो हम उसका फोन भी सुनते हैं उसकी बात को अच्छे से गोर से सुनते हैं और उसकी समझे का समाधान भी करते हैं और अगर हमारे लाएक कोई सला है उनके लिए भी सला भी देते हैं अगर कोई किसी तरह किया इस बारे में कोई जैसे किसी को कई बार सांप कर जाता तो लोग पूछते हैं अब क्या करना चाहिए तो भी हम बताते हैं इसके लावा अगर किसी घर में सांप हो तो भी हम पकड़ने के लिए जाते हैं तो सर आप ये काम कबसे स्टार्ट गया और ये जी जब मैं तेरा साल का था खेत में गया हुआ था और वहां मेरी ड्यूटी लगी थी वही घास कटा हुआ है और वही कठा करके आना आपने तो मैं खेट में गया गास उठाने लगा उसके नीचे सांप था मैंने जो गास उठाया थोड़ा सा कठा करने के लिए वो गास के साथ सांप भी मेरे आथ में आ गया और सांप ने उस ताइम मेरे आथ पर ही काट लिया एक दम से जो मैंने देखा सांप मेरे आच कोई के ऊपर चिफटा हुआ है मैंने तुरूंत दूसरे आच से उसका मुझे नहीं पता था क्योंकि अब तो मैं सांप पकड़ता है अब तो मुझे पता है तो मैंने दो-तिन भाई थे, मां उनका वाज दी, किसी तरह से सांप से छुटवाया, फिर गाउं में आए, किसी ने कहा भी देशी दुआई पिला दो, किसी ने कहा भी जाड़ा लगवा लो, तो वो सब कराया, उसके बावजुद किसी ने कहा भी आप डॉक्टर को भी दिख तो उसने कहा नहीं हो सकता है कि उसने कम जहर चोड़ा हो, या फिर वो बीना जहर काहो, तो उन्होंने बताया, डॉक्टर साब ने को, इस सभी सांप जहरले नहीं होते, तो तब ही से मेरे मन में ये बात बेट गई थी, कि अगर जहरले सांप इसे रिया महत, कौन-कौन सी पर जाती है, कैसे वो दिखाई देते हैं, मैं परते लगाऊंगा, तब ही से ये जनून मेरे मन में जग़ा, जब आप 13 साल के थे, जब आपको सांप ने काट लिया, आपको घरवाड़े ले गए, आपने उसी टाइम से सांप को मंदल पकड़ने काम स्टार्ट कर दिया, न तो कई बार सपेरे आते हैं, उन से भी पूछता है, लेकिन मन की संतुष्टी नहीं होती, दीरे दीरे पड़ाई भी चलती रही, तो मैं पलस टू के बाद एक बार चिट नहीं गया मदरास में, जहां सनिक परक हैं, वहां कुछ दिन रुखा, कुछ शिखा, फिर उसके बा जब मेरी पड़ा आई चल रही थी, तो मैं ऐसे खाली हाथ से साप नहीं पकड़ता था, कपड़े से, हाला कि वह तरीका गलत था, और ऐसे किसी डंडी से दबाके कपड़ा रालके तब पकड़ता था, उससे गठना हो सकती थी, अब जब मुझे पता चल, मैं सोचता हूं क कि वह तरीका मेरा कितना गलत था, उसमें साप निकल जाता हाथ से और काट लेता है, तो अब मैं जब कहीं साप पकड़ता हूं, तो सभी लोगों से अपील करता हूं कि बिना सिखे, ऐसे साप नहीं पकड़ता हूं, मतलब सर, कई वीडियो हमने देखिए आपकी, जो पिछ प्रोफेशनल के तोर पर साप पकड़ने लगा, तो वो तरीकाई का लगी है साप को पकड़ने का, सिंखने के बाद, तो डंडी से तो किसी वीडियो में नहीं है, वैसे मैंने पकड़े हैं, लेकिन डंडी से किसी वीडियो में नहीं है, तो सर, गरवालों ने आपको कभी म मानसिक्ता ऐसी है कि भी ये तो मतलब कि हर एक आजमी का काम नहीं है ये तो सपेरे लोग साफ पकड़ते हैं एक तो क्योंकि गाओं में अभी जात बिर्यादरी के साफ से काम को देखते हैं एक तो उसी साफ से मना कर रहे थे दूसरा फिर जान का जोखिम तो लेकिन मैं कभी आगे पिछे छूप चपाके ऐसे साफ को पकड़ लेता था और जब मैं पूरे बारत के कोने कोने में को मादूसरे राजय में भी गया साफ को की किताबे भी पढ़ी जो घरवालों को साफ की किताबे मेरे बैग में मिलती कभी मेरे चुबारे में मिलती तो फिर भी वो गु ऑपन कुछ निकाल देने की बात बोली था और उन्होंने ये कर भी दिया मतलब हम अभी उनका इंट्रो्स हम घ्ले ही यह रही है अब आए आगे पूछते हैं तो सर अभी जो आप साफ पकड़ते हो उनका क्या करते हो लोग हमसे पूछते है वही ये साफ पकड़ता है इनका कोई बोलता है जहर निकाल के बेशता है इसका जहर में ज्यादा महेंगा बिखता है कोई कुछ बोलता है कोई कुछ बोलता है तो उनको हमने लिखी तोर पर दे रखा है और लिखी तोर पर ओडर भी ओर रखें डिस्टिक लेवल पर बेश सतीस कुमार फलाने गाउं का है ये इसका मोबाइल नंबर है किसे गर में साफ चुप जाए तो आप जितने भी वाली लाइफ इंस्ट्रेक्टर हैं सभी के पास मेरी लेटर है उपर से उड़ ओगे तो उनके नोटिस में बात रहते हैं जैसे मैं कहीं गया साफ पकड़ने के लिए मेरे पास को लाई तो मैं सुचना देता हूं वाली लाइफ इंस्ट्रेक्टर को और उनी की देख रेक में साफ को जंगल में छोड़ दिया जाता है रही बात जो उसमें जैर लापन है वो खतम हो जाएगा साफ का जैर निकालने के लिए करोड़ों रुपे की लाइब चाहिए जो साफ का जैर है निकाल लेते लोग कई बारों सुनने में आया है एनिवल ट्रांसपोर्ट के क्या मुनते इसको इसके तहद कई लोग गिरफतार किया ग तो वो नसे के लिए यूद भी करते हैं कुछ दवाईयों में भी यूद करते हैं लेकिन एक वो बड़े लेवलगा काम है तो सर अभी आपको हर्याना सरकार यह दोरा सनेक मैं की उपाती गीती गे इसके बारे में आपको क्या राइए मतलों आपको इस उपाती से कितना तो उन्होंने हमें अवार्ड दिया था क्योंकि जब उन्होंने रिपोर्ट मांगी थी फोरेस्ट एपार्टमेंट से तो हमने जो हमारे पास भी इस चीज की डिमांड आई थी तो हमने हम चानी जी लोगे आपको की ने हम कहां-क के नाम दियी सब्सक्राइब तब सभथा रियाक प्रेशन की सश्चा झाल मात जए फुर्त कि अब्सक्राइब बहुए रीयाना जीके में गूलिए जाए मुझे नहीं पता है तो को यह अधो जैने पता तो मैने तो जब ऑ V उसके जैसे लख भी चंद हो गई रागनी शांग तो आपको भी उनमें मुशूर वेक्टियों में सामिल कर दिया है और उसके उसमें सामिल करने बाद आपके अपर भी परसन आ गया है भी तो उससे एक दो वी है जैसे सतीस जी का गाव कॉन सा है ये भी दो तिन अर्याना जी कि जो किताब उनमें देखने को मिला है अब स्थीजी से आगे इस बात पूछते हैं तो सर लोग जो आपको बुलाते हैं उनसे क्या कुछ लेते हैं उसमें तो जी देखो जो इनाम हमारा बनता है हमारे खर्चे के इसाब से वो होता है इसमें फिक्स नहीं होता और गरीब खरी है यो कदे नूशोचो गरीब आदमी फोन निकरा डुदा अरो साब बढ़े अरब गर्भ में अर्कदे थामनुशोचो भाई उसने सतीशने बलावा वे तो भाई कदे पीशे मांगे ले गणे ले ले कोई ओन है गरीब आदमी खातर तो बाई देख सिदी बात है फरी है और जो को आपने उकत देना चाहो तो दे भीशिक है देख वाई फरीमत यह काम होया निकरते इसमें बिल्कुल कलियर कर देता हूं फिर बाद में फिर परसन खड़े होंगे मैं सिदा साथ आदमी हूं आख मिला के बात करने माला इस बात फिर मैं दोबारा रिपीट करता हूं गरीब आदमी कोन होता है एक मेरे जैसा जिसके आध मिल्कुल ठीक है पैर ठीक है और स्याम को दारूपी के सोई तो बेसक जो पड़ी में रहता है मैं उसको गरीब नहीं मानता अभी लोग डाउन चला हुआ था ऐसे आदमी हमने देखे कि दारूपी रखी है कोई एं हैं तो चोटे पोता पोती को वो पाल रहे है या फिर गर में जो कमाने वाला था वो चार पाई पर है वो कोई कैंसर से पीडित है ऐसी बिमारिया को कमा नहीं सकता उसकी दवाईयों का खर्च बड़ी मुस्किल से चलता है तो वो आदमी गरीब है गर के आलत देखे हमें प शिदा से पीसराँ आज से अधर करे मारु सी बाहरत कई जा आए डहीं से अभुतिे है का या है dues कुर गरीद देऊ है था ह 9 आजिंशन पाएं जजिए नहीं में लोड नॉग तो जो नो बताएं है कुछ सण दिन में निकलते हैं कुछ संप राथ को निकलते हैं कुछ साप की आते होती है, दिवारे के उपर चल चमाप। तो वहां की में बता देते हैं, कई बार दोए आध्म आधीं घार unsure आधे न देखा और अधा यकीन नहीं और यह अन्हों ने साप देख़ है, खिप्ली को देख के टर गए, तो हम उनको जाके दिखा देते हैं, और विए साफ है पका, साफ है यहां और फिर उनको डूंड के दिखाते हैं 50 लोग मोजूद होते हैं तो उनके सामने उनको 10 मिंट में साफ डूंड के दिखा देते हैं तो आप sir जैसे कही पे विजाते होस। आप ये बता देते हो यहाँ पे इस परजat ordinका साफ मिलेगा यहाँ पे इस पर जातनी के शहाँ मिलेगा आप इस पर जाते हो देखो झालूक रखते हैं अभी रट तकेड़े में एक डेथ होगी है, एक माना गाउं में भी डेथ होगी है, तो हमें पता है, वह सांप है ना जून से लेकर के अक्तूबर तक एक्टिवर रहता है, सर्दियों में वह सबसे जल्दी जब सर्दी आती है, नॉम्बर में उचुप जाता है, और वह अप होगी मिलता है, इसी तरह अब कोब्रा है, कोब्रा शांप है, फ़नियर है, नाग है, वह काले रंग का सांप जिसको बोलते हैं, भई यह तो वह गोदाम में, सेलर में, फैक्ट्री एरिये का सांप है, उसको बीड़ बाड़ का इलागा पसंद है, क्योंकि वह जल्दी से सर सांप काट ले, तो उससे, जैसे किसी को सांप ने काट लिया, तो वह क्या करें, गबराए या क्या करें, जैसे किसी को भी तुरंट सांप काट गया, पड़ोसी को बताओ, गरवाले को बताओ, जितनी जल्दी उसके तू हेल्प लो, अगर गरमे केला तो पड़ोसी को बता सांप काटें में हो … गार पड़ा है करूप काटा है पानी क्योंकि कही var सांप काटें प्रूच्व करदें तो कही बार जा इनौत कि अपकर का लिए प्रूड़ा में होला है उसके पास भी डिकटी ना करें उसके पास जोर जोर से ना सिलाएं अराम से बोलना, देरिया बंदाई रखना ताकि उसके अर्ट बीट ना बढ़े और जितना जल्दी होसके तुरंथ होस्पिटल पहुचना है या फिर जैसे कई बार गर में ही काट लिया सांफ वहीं बेठा है उसका फोटो ले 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 या कई बार गुस्से में मार देते हैं लोग सांथ को उस मरा हुआ है कोई बात नहीं उसका फोटो लेकर हमें वाटस अप कर दें और पूछ ले भाई साब यह देखो कौन सा सांफ है जैरह ला कि बीन जैरगा अगर हमने कहिए भीन जैरगा फिर तो खत्रे से मुक्त होगे अगर हमने कहिए जैरह तो अब उस बात के ढ़ना उसके मनिटरिंग और दस बार गंटे पंदर गंटे उसको रखेंगे अगर उसको जैर कासर नहीं हो चोड़ देंगे जैर कासर होया तो उसके एलाज सुरू हो जाएगा तो सर आपने अब तक सबसे बड़ा साथ कौन सा पगड़ा और कहा पे पगड़ा कुछ याद होते हैं अाग पगड़ा साथ निद निद अétais एक अतर और कि इस अट न वां कुछ आम आपने न ऊन काता है नहीं को कड़ शाटब पहुत नहीं पहुत है इस पाने वाला साथ बिशल जीड़ा जी। ने में और ख़तरा उन से इनक लार अनए उसने ख़तरा है और थे जय क्वा खाया साब वे आ कि लार में बेक्तुरिय 弟 आ कोई गमबीर भी हो सकती में किया कोई बीमार चुआ उसने खा लिए या किसी तरह का बैक्ट्रिय देन खाता है की जो चीड में निमारी एक वो चुवे से फृंट रही थी कुछ आई थी वही मतलना वही काम होगय जो कुछ भी हो सकता है या को यह को दूसरा जनुवर क्हा लिया हो यह माचारी जी वैसा है गए और चुए मेंड़ की ये खाते हैं तो मैं यहीं सलाय कि साफ काट जाए तो हुस्पिटल पहुचे तो सर अमारे दर्सकों को एक बार आपका नमबर बता दीजिए अगर किसी कोई भी प्रेशन नहीं है साफ दीख रहा है किसी गर में साफ चुपा है किसी वह साफ ने काट लिया है तो उसके लिए आपसे संप्रक कैसे करिए तो यह बताओ दोस्तो मेरा मोबाइल नमबर है मैं बाणुए 55-130-130 दोबार फिर रिपीट करता हूं बाणुए 55-130-130 यानि कि 9255-130-130 और दोस्तों एक बात मैं बताता हूं कहीं बार जैसे साफ नहीं आहां काट लिया लोग बंद लगाते हैं रसी से रसी से बंद ना लगाए कंपडे से लगाए क्योंकि ज़्यादा टाइट बंद नहीं लगाना होता और फिर इसको ऐसे नी रखना कार से निच्चे रखना होता है और इस चकर में ना पड़े पुराने रूड़ वाधी तरीके हैं कि भैस सा यह गलुआ कि यह को रही पार हम बघृอ किंऊंगे सेंद्ध धने हुआ। ्ष्टि जिता मई आंति एक hates say superpower कि आपने देखा हुआ है कि संफब वाहर इंड या नीपिते संफब परदस्ति आरक्या संगे 15 दिन और जाकर दिया तो दूद मर जाएगा जो दूद है जो साका हार है उसको पचा नहीं सकता वो उसके पेट में उसके लिए एक जहर बनी जाएगा तो इसलिए साप चुहें खाता है इसी वजह से इसको किसान का मित्र बोलते हैं और साप को कभी ऐसा नाग पंच में बगएर आपर साप को दूद बिलाने की कोशिशन मतलब जी जैसे यह कभी बोलते हैं आज नाग पंच में हैं आज यह है साप को नाग को दूद बिलाना है आज वह वहांपे जाए जैसे एक मिट रोक लोगे तोसर बताएं यह यह जी कि साप दूद निपित्चा साप सुद मास आरी जीव है इसके जो पेट के पाचकरस है मास को ही पचा सकते हैं शाकाहर को पचानी के पिसमता इसके अंदर ही नहीं तो सर यह जो साप पकड़े आपने हैं यह कोई सपेशली जगह पे छोड़िया तो यह कहीं पे भी छोड़ देते हैं जहां जी कोई बड़ा जंगल होता है वहीं छोड़ देते हैं जैसे अभी ब उन्होंने सांप एक सांप फिल्ड़ से गड़ा, संब शुप गया, उभा दूर्ड़न हो गया, दो दिन के बाद उन्होंने उसका कम्रे में सांप को फिर देखा, लेकिन वो जब लाठ उटा के लेका है फिर उसी कमरें प्यूप गया तो उन्होंने हमें बुलाया हमने जाते हैं साप को पगड़ दिया जाते ही उनकी आजरी में और फिर उन्होंने क्या किया कि उन्हीं दो किलो मेटर दूर बड़े गाउं का इस जंगल है उन्होंने अगरागाण गटी है मतलब आप साप को कोप पकेड़ने गए साप आपको नहीं मिला वाक्स अना बड़ा का लिया ओर कई ऐसा हुआ है मतले हुसाप को देखके आपने मंद में थोड़ा बहुत पाया नहीं एक तो इसमें हम यह कलियर कर लेते हैं फोन पर वह उसने साप मत उठाओ अगर उसके उपर चलने के निसाना फिर हमें बुलाओ या फिर आप तरुंत यूसी दिन बुलाओ हमें इस दिन आप सांप देखनें अगर हम जाएं और देखो इसमें यह ऐसा होता है कि आपने घर में सांप देख लिया और आपके छे कमरे हैं और जैसे जहां नहीं देखा उख्या और इस कमरे के अंदर गया थे सांप को लूंड लिया तो बाखि पांच चृषश निए जो वो एकक मरे मिल गया और अगर वहां से मिकल जाए सांप हमें पढ़े पहले-ए ऐक अमरा चेक किया फिर दूसरा पिर तीसरा चै कमश तीन बार चेक किये दे के देखना पड़ता है बारिकी से अगर वहां से उन चक्मादे के सांप निकल जायर सांप ना मिले पिर ताइम बहुत लगता है कहीं कहीं गंटे लग जाते हैं पुरा-पुरा दिन भी इस वज़े से हम यह इन्वेजन करते हैं भी जीस दिन आप सांप को देखे तुरण बुलाओ दून ना हमारा काम है लेकिन उस समय सांप मोके पर होना चाहिए यह नहीं कि आपने चार-पांच दिन पहले सांप ने खाफिना में बुलाया और फिर दूसरी कोलार यह जिनका सांप सांपने बेठा है और हमारा समय बर्बाद होता रहे तो सर जो भी इसको भी सा आपने डशा है वह आपको भूल करता है अपने पास बुलाते हो या उसको यही सला देते हैं जैसे अभी मेरे पास अभी कोल आई थी इंट्रिव्यू लेते लेते वह यूपी से हैं अगर वह जैसे हमने बता अभी कलपना चावला करनाल में फरील आज है अगर वह जीस ऐसी जगावनों ने खुद बढ़ा भी हमें तो च्यार गंटे लग जाएंगे लड़का भ्योंस है मुह से जाग नेकल रहे हैं तो वह मतलब एक सफर एक खत्रे किसे पर आए तो हमने उसको यही सला दी कि आपके जो जीला स्थर पर बढ़ा हो हॉस्पिटल आदमी की जवान आदमी जैसे किसी के साथ लडाई करेगा तो ज्यादा थाकत है अगर स्कोब्रा साफ का बच्चा है उसकी विस्गरंथी भी छोटी होगी जैर की मातरा कम होगी वह कम छोटेगा तो अब इस बात के उपर डिपेंड करता है कि साफ ने जैर कितना छोड़ा एक बूंद छोड़ी दो बूंद या छे बूंद जैर की छोड़ी तो रोज के इसाब से जैसे कि मैं आपको बता दूँ एंटीबोटिक पर डिपेंड करता है कि एक आदमी दिन में खेच में सप्रे करता है चारीश टंकी कीट ना सकी सप्रे कर जा उसको जैर का कोई असर एक आदमी सप्रे कर रहा है लेकिन दूसरा आदमी उससे पास को गुजर के गया जो उसके पास से गुजर के गया उसको जैर कासर हो गया थोड़ी दो मिंट गुजरने में लगी उसको दवाई चटगी सप्रे की दवाई उसको चटगी लेकिन जो पूरा दिन सप्रे कर रह कि उसको दूप सेंद नहीं हो रही है एक आदमी है आपको थोड़ा पटा लगेगा मैं सिर्फ कुदा रहा हूं पटा लगेगा आपने देखा हुगा है एक आदमी ने पूरी बहुत तल स्राब की पीली और मोट साइकल वो चला रहा है हैले कि ऐसे चलानी नहीं चाहिए गैर की तकने गंटे वाद की जोम किसी को मैंने देखा कि बारहा चोदा गंटे के बाद भी जैकाश रुआ है और इस तो कि सुनी नहीं है यह शिरफ सूना ही बाते हैं हम जो भी बातने जवाब में है साइंटिफिक देंगे प्योंकि हमनें जाँ सिख्खा है और इँनों को पर सुनायी बात के तो में ऐसा नहीं बोलber दोस्ति जी का इंट्रीव था स्नेक मैंनों बरियाना के इने उपादी दी गई है अगर आपके घर में या कई पर भी आपको साब दिखे या काट ले तो इन से संपर कीजिए इनका नंबर वही है आपको दोबारा भी बता देता हो नाइक टूट वन थ्री जीरो वन थ्री जी आपको पता है हर याने के अंदर हम साब पकड़ते हैं और कभी कभी पुझाब में चले जाते हैं एक दो बार राजिस्थान भी गए है यूपी भी कहीं बार गए है लेकिन फिर हमें मैसुस होता है यार अपने गर से हम 200 किलोमेटर दूर आए और जब हम 200 किलोमेटर दूर आए एक साब पकड़ने के लिए तो फिर मेरे एक एरिये से कम से कम 10 को लाई तो मैं एक साब जो भी अरियाना में शेवाई जादा देने के ज्यादा इच्छु गहां मतलो अबने अरियाना के पर तो इनका सिद्धा मक्सदियू है जिसके दोर भी साब दीखे छोटे बालका ने या कुछे ने भी तो सिद्धी बातिया इनके दोर संपरक करो अर्जे की में भी गर्डबढ़ है किसे ने साब डश लिये किसापने कोई डश लिया या किशे ने काइट लिया जया कुछ होगया हो तो इंते संपरक करो तो सर जी आप दो दौई बगारा भी देते हुआ है इसमें दौई में तो यह देखना पड़ता जी उसको किस आपने क चला गया तो मैं उसको बार बार कोल करता हूं मैं उसके कई बार लोग है कि मेरा फोन भी नहीं उठाते जैसे वो बोलते हैं जी वो तो जाड़ा लगवान चला गया फोटो आप तो बेज लिया हम खुद बतावा है भाई साब यह तो बड़ा जैरिला सांप अभी सौंगरी क अगर उसको नहीं संबालते हैं तो मैं काटी ले गया हूं आपका आदमी को दिक अज़ा है जाओ वो मौर साइकल लेकर गए देख आदमी उनका पहता है जैरम और जहां लगा रहा है उसको लिटा रहा है आदमी पहता है स्के बावजुद है उन्होंने मेरे को पून का भी और कम मेरे कोंस आया तो उन्होंने बता भी तीन दिन में हो गया है तीन दिन के बाद आपने आखे बोली है तो यह बात है भाई शिद्धी बात यह नो नहीं सोचियों एक के गाम मदफ होना गया या एक डिस्टिक मदफ होना गया आलरी आने मत तो आवे आवे पोने यूपी बियार पंजाब यह जो भी है नहीं जो भी सतीजी की वीडियो देखा है इनका संप्रक में है तो वह इनका दोरह फोन कर रहे है भाई आजी आड़ा ममन साब देख्या है तो इप के करा आप आज को के नहीं में सारी चीज पूछा है नूनी सोचियों एक आदमी फोन यह बात सही है की दिशिया एक गाम भी नी एक ब्लोक भी नी एक जीला भी यह और एक स्टेट भी नी तो यह देखिए आप मैं बार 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 यह फोन बजने हैं और फिर सुनने पड़ते हैं क्योंकि मजबूरी में फोन कर था मैं पता है कि वह एक यह दो मिंट अगले के यह कितने मुश्किल बर रहोत पर इतना इंट्रिव है बहुत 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 दन्यवाद स्थीज जी आपका आपको हमारे टाइम देने के लिए अगर किसी को भी कोई सवाल पूछना है तो हमारे कमेंट बुक्स में बता दीजिए हम स्थीज जी से अगली बार मिले तो उस जवाल का जवाब पूछे तो इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेर करें धन्यवाद जय लिए जैहित साथिए